जय हिंद दोस्तों तो इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं। देखिए अभी जो Army Agniveer का जो फार्म भराया है तो इसका फिजिकल के साथ साथ आपका रिटन एग्जाम भी होता है, ठीक है। तो उसी का हम यहाँ पर लेकर के आए हैं आपके लिए सेट तीन, और अभी तक हम लोगों ने सेट एक और सेट दो को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। आपने नहीं देखा है तो पिछला सेट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा। इसमें जो है हम लोग टोटल तीस प्रश्न को करेंगे, जिसमें से सामान्य ज्ञान के पंद्रह प्रश्न और सामान्य विज्ञान के पंद्रह प्रश्न रहते हैं, ठीक है। टोटल इसमें आपको पचास प्रश्न पूछे जाते हैं, कैसे कैसे प्रश्न आते हैं ये भी हम आपको भी बताने वाले हैं। तो इसमें आपका टारगेट है पच्चीस प्लस आंसर करने का, यानी कि आपका तीस में से अगर यदि आप पच्चीस प्रश्न कर लेते हैं तो आपका तैयारी बिल्कुल शानदार है, ज़बरदस्त है। और आपको बता दें कि इसमें जो है लगभग लगभग इजी लेवल के प्रश्न ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। ये हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर तीन है, बिल्कुल आपका प्रश्न इसी तरह से आएंगे। टोटल आपका पचास प्रश्न रहेंगे और नंबरों की संख्या रहेगी आपका एक सौ, यानी कि पचास प्रश्न प्रत्येक दो नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा। समय आपको मिलेगा साठ मिनट, यानी कि एक घंटा। एक घंटे में आपको पचास प्रश्न बिल्कुल हल कर लेना है, ठीक है। तो देखिए पंद्रह science, पंद्रह gk, पंद्रह आपका math के रहेंगे और पाँच आपका रीजनिंग के रहेंगे, ठीक है। तो इसी तरह का प्रश्न बिल्कुल आपका आने वाला है। तो आइए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं भाग एक से। इसमें हमारा सबसे पहले क्या है, सामान्य ज्ञान के प्रश्न है, ठीक है। तो देखिए हमारा सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। थोड़ा सा अगर यदि आपको स्क्रीन में क्वेश्चन देखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है तो आप क्या करें, थोड़ा सा अपना डिस्प्ले को बड़ा कर लें, घुमा लें, वहाँ से आपको बिल्कुल स्पष्ट दिखेगा, ठीक है। तो डिस्प्ले को बड़ा कर लिए होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं पहला प्रश्न से। देखिए भारत में सेना का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, राष्ट्रपति। भारत में सेना का सर्वोच्च सेनापति जो है वो राष्ट्रपति है, ठीक है। अच्छा, अभी वर्तमान में आपको हम बता दें कि वर्तमान में भारत के जो राष्ट्रपति बनी हैं ये आपका द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। द्रौपदी मुर्मू जो है भारत की नए राष्ट्रपति बन चुकी हैं, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सभी सेना के सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत बैंक कौन सा है? देखिए भारत में जो सबसे बड़ा बैंक है वो कौन सा है? तो ये आपका है एस बी आई, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। अच्छा, आपको बैंक से संबंधित एक प्रश्न पूछा जा, जा सकता है कि सभी बैंकों का बैंक किस बैंक को कहा जाता है? तो वो कहा जाता है आर बी आई को, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है उसको बैंकों का बैंक कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, अशोक चक्र का रंग जो है वो किस तरह का है? अशोक चक्र का जो रंग है वो किस तरह का है? सही उत्तर आपका होगा नीला, ठीक है। आपने अशोक चक्र को ध्यान से देखा होगा, नहीं देखा होगा तो अगर ध्यान से उतर गया होगा तो आपका हमारा जो ये जो झंडा है, तिरंगा झंडा, अशोक चक्र यहाँ पे जो दिया गया है, आप बात करिए, रिमाइंड करिए, ये किस कलर का है? नीला कलर का है, ठीक है।
अगला प्रश्न आपका है, ओलंपिक के निशान में छल्ले कितने होते हैं? तो देखिए ओलंपिक जो है उसमें छल्ले के जो निशान होते हैं वो टोटल होते हैं पाँच। सही उत्तर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, कौन सा राज्य अशोक के साम्राज्य में नहीं था? तो देखिए तक्षशिला, उज्जैन, मेवाड़ या फिर पाटलिपुत्र, इनमें से कौन सा एक राज्य है जो अशोक के साम्राज्य में नहीं था? राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी मेवाड़, ठीक है। ये जो है अशोक का साम्राज्य जब था उस टाइम मेवाड़ जो राज्य है ये नहीं था, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। छः नंबर प्रश्न आपका, भारत में सर्वप्रथम रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? तो देखिए भारत में सर्वप्रथम जो रेल चलाई गई थी वो आपका चलाया गया था यहाँ पे आपका मुंबई से थाने तक, जो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को प्रथम बार में, ठीक है। यानी कि पूरे आप इतिहास में यदि आप निकालते हैं तो आपका ये रेलवे जो है हमारा भारत में 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को मुंबई से लेकर के ठाणे के बीच में चला था, ठीक है। अगला प्रश्न है, चेतक किसका घोड़ा था? तो देखिए चेतक एक घोड़ा का नाम था और ये बहुत ही एक तरह से कह सकते हैं कि बहुत ही साथ देने वाला घोड़ा था, कभी धोखा नहीं दिया था, और चेतक इसका नाम था। वो किसका घोड़ा था? तो ये था महाराणा प्रताप सिंह का, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो देखिए कुतुब मीनार का निर्माण करवाने वाला जो बादशाह था वो था कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा जो है कुतुब मीनार का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन है? तो देखिए बौद्ध धर्म जो है इस धर्म के संस्थापक माना जाता है गौतम बुद्ध को। सही उत्तर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। महावीर स्वामी यहाँ पे देखिए तो महावीर स्वामी जो है ये इनका जैन धर्म से संबंध है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, कश्मीर घाटी का मुख्य शहर जो है वो कौन सा है? तो कश्मीर घाटी का मुख्य शहर आपका है श्रीनगर। सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। आपको बता दें कि यहाँ पे जम्मू कश्मीर जो है वो पहले राज्य था, लेकिन अब वहाँ पे क्या है कि वो उसको केंद्र शासित प्रदेश बना गया है दो भागों में बांट करके। एक आपका हो गया जम्मू कश्मीर और एक आपका हो गया लद्दाख, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अभी हमारे पहले जो भारत में केंद्र शासित प्रदेश थे पहले सात थे, अब अगर यदि आपको पूछा जाएगा तो ये आपका ये नौ हो गया, ठीक है। राज्यों की संख्या हमारा भारत में अट्ठाईस है, पहले उनतीस था, इसको भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न, भारत का वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? तो देखिए वर्तमान ये प्रश्न जो है पहले का है, ठीक है, और भारत में और रक्षा मंत्री उस टाइम के हिसाब से पूछा जा रहा था, अभी वर्तमान में कौन है तो आपको ये करंट अफेयर से देख लेना है। अगला प्रश्न आपका है, मेघदूत के रचयिता कौन थे? तो देखिए एक ग्रंथ है मेघदूत, इनके रचयिता जो है वो कौन है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी कालिदास, ठीक है। कालिदास के द्वारा जो है मेघदूत का रचना किया गया है। अगला प्रश्न है, पी गोपीचंद किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी बैडमिंटन से। पी गोपीचंद जो है इनका संबंध बैडमिंटन खेल से है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग यहाँ पे आएंगे चौदह नंबर प्रश्न में, ठीक है। देखिए चौदह नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है, थोड़ा सा हम इसको जूम कर लेते हैं। देखिए, गुरुदेव के नाम से कौन व्यक्ति प्रसिद्ध है? तो देखिए सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, रविंद्रनाथ टैगोर जो है इनको गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, इंडिया गेट कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन, आ, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा दिल्ली में, ठीक है। इंडिया गेट अगर यदि आपको पूछा जाता है gateway of India, G A T W A Y, gateway of India यदि पूछा जाता है तो वो आपका हो जाएगा मुंबई में। ये इंडिया गेट है और गेटवे ऑफ इंडिया दोनों में अंतर है। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है और इंडिया गेट आपका दिल्ली में, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर हम लोगों का gk का पंद्रह प्रश्न कंप्लीट होता है। अब हम लोग चालू करेंगे पार्ट टू, जिसमें हम लोग देखेंगे सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस से संबंधित पंद्रह प्रश्न। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपके साथ साथ जो लोग ट्यूशन नहीं पहुंच पाते हैं या फिर पहुंचते हैं तो वहाँ पे जो है टॉपिक वाइज आपका पढ़ाई होता है, लेकिन ये आपका पूरा सेट है। अगर यदि आप ये पचासों सेट पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, हम इसमें पचास सेट आपके लिए प्रोवाइड करेंगे। और ये सेट नंबर आज हमारा तीसरा, तीसरा ही है। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक हमारा ये सेट जो है आता ही रहेगा। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, अपने इसको subscribe करिएगा, फ्रेंड्स को भी subscribe कराइएगा, ठीक है, क्योंकि रोज़ इसमें आपको जो है वीडियो मिल ही जाएगा देखने के लिए। चलिए हम लोग सामान्य विज्ञान के पार्ट को स्टार्ट करते हैं। देखिए हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक जो होता है वो क्या होता है? हीमोग्लोबिन। देखिए हमारा जो बॉडी है, यानी कि हमारा जो बॉडी में जो रक्त है उसमें हमारा जो रक्त है उसमें हीमोग्लोबिन मिला रहता है और हीमोग्लोबिन की वजह से ही हमारा रक्त जो है लाल होता है, ठीक है। चलिए हम लोग यहाँ पे प्रश्न की ओर आते हैं। वो साइड का प्रश्न था, हीमोग्लोबिन का जो मुख्य घटक है वो क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आयरन। हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है, यानी कि लोहा पाया जाता है, ठीक है। तो इसका मुख्य घटक हो गया। बीसीजी का टीका लगाया जाता, लगाया जाता है कौन सा बीमारी को रोकथाम करने के लिए? सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, क्षय या फिर अस्थमा। ये जो क्षय या फिर अस्थमा जो है इसको रोकने के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। नमक का सूत्र आपको पूछा जा रहा है कि नमक का रासायनिक सूत्र क्या है, तो सही उत्तर आपका हो जाएगा एन ए सी एल। ये जो है नमक का रासायनिक सूत्र है। अगला प्रश्न है, सबसे गर्म ग्रह जो है हमारे सौरमंडल में कौन सा है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी शुक्र। शुक्र जो है हमारे सौरमंडल में सबसे जो है गर्म ग्रह है। अच्छा, अगर ये आपको पूछा जाए कि हमारे सौरमंडल में कितने ग्रह हैं तो टोटल आठ ग्रह हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, श्वसन में कौन सी गैस लेते हैं हम लोग? तो हम लोग जो श्वसन करते हैं, हम लोग जो सांस लेते हैं उसमें जो हम लोग गैस यानी कि जो लेते हैं वो उसको वो कौन सा गैस होता है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी ऑक्सीजन, ठीक है। हम लोग जो लेते हैं, जो हम लोग सांस जो लेते हैं, हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, ठीक है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑक्सीजन, जिसको ओ टू के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न आपका है, विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? तो देखिए इसका राइट आंसर आपका चला जाएगा ऑप्शन सी के साथ ओम, ठीक है। विद्युत प्रतिरोधक का जो मात्रक होता है वो ओम होता है, ठीक है। नेक्स्ट Question आपका है, निकल का रासायनिक संकेत क्या है? तो देखिए निकल जो होता है उसका रासायनिक संकेत जो है वो है एन आई, एन आई मतलब निकल, ठीक है।
अगला प्रश्न आपका है, तंबाकू में मनुष्य को हानि पहुंचाने वाला पदार्थ कौन सा रहता है? देखिए तंबाकू जो है उसमें जो रहता है निकोटिन, ठीक है, ये निकोटिन जो है और इसी के वजह से जो है मनुष्य को हानि पहुंचता है, नुकसान होता है, इसलिए कहा जाता है tobacco tobacco is injurious to health, यानी कि टोबैको खाने से आपका स्वास्थ्य का बुरा हाल हो सकता है, कैंसर हो सकता है, इसलिए आपको टोबैको को हमेशा बाय बोलना है, कभी भी ना अपने यूज करना है ना अपने फ्रेंड्स को यूज करने देना है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। टोबैको फ्री इंडिया होना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, सोने का सूत्र कौन सा है? देखिए सोना यानी कि आपका जो है गोल्ड, इसका जो सूत्र होता है, जैसे हम लोग अभी देखें निकल का क्या है, नमक का क्या रासायनिक सूत्र होता है, उसी तरह से सोना का सूत्र जो है वो क्या होता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा ए यू, ठीक है, इसका सोना का सूत्र हो गया। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 25 नंबर प्रश्न यहाँ पे हमारा है और यहाँ पे देखिए आई ई डी का जो पूरा नाम है ये पूछा जा रहा है, आई ई डी का पूरा नाम क्या होता है? तो देखिए आई ई डी का पूरा नाम होता है इम्प्रोसिव्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस, इसको हिंदी में कहा जा कहा जाता है काम चलाऊ विस्फोटक युक्ति, ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। संक्रमणीय रोग निम्न में से कौन सा है? इबोला है, टीबी है, हेपेटाइटिस है या फिर ये सभी। संक्रमणीय रोग यानी कि संक्रमण यानी एक दूसरे से जो फैलता है, तो ये कौन सा बीमारी है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी जो बीमारी है हेपेटाइटिस, टीबी, इबोला, ये सारे जो है संक्रमणीय रोग है, यानी कि जब अगर यदि किन्हीं को हो जाता है तो उनसे थोड़ा सा दूरी बना के रखने में ही भलाई है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, उड़ने वाला जो स्तनधारी जीव है वो कौन सा है निम्न में से? देखिए तेंदुआ, तेंदुआ तो उड़ता नहीं है। चमगादड़, देखिए चमगादड़ तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि ये जो है कह सकते नहीं, यही जो है उड़ता है, ठीक है, तेंदुआ नहीं उड़ता है। दरियाई घोड़ा ये मछली है, ये मछली जो है तो पानी में रहती है। नेवला जो चूहे की तरह रहता है जो सांप से लड़ता है, ये तो ज़मीन पर रहता है, उड़ता नहीं है। बच गया क्या? चमगादड़। तो चमगादड़ जो है स्तनधारी जीव है और ये उड़ने वाला स्तनधारी है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, पानी के जहाज़ की गति को मापने की इकाई क्या है? आप कभी ना कभी जो है पानी के जहाज़ पर चढ़े होंगे, अगर यदि आपका घर समुद्र के किनारे होगा या फिर बिहार में कहीं से हो गए, नदियाँ पार करते होंगे, तो देखिए वहाँ पे भी क्या है जहाज़ वगैरह रहते हैं। तो क्या है कि पानी के जहाज़ की गति को मापने के लिए एक यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है? तो देखिए उसको जो कहा जाता है, कहा जाता है नाट। ये जो है गति को मापने का एक यंत्र है पानी के जहाज़ को, ठीक है। चलिए अब हमारा यहाँ पे बच गया है दो प्रश्न और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, दोनों प्रश्नों का आंसर करके ही जाइएगा। सौर जल गीजर किस दिन पानी गर्म नहीं करता? देखिए सौर जल गीजर जो है ये किस दिन पानी को गर्म नहीं करता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बी और सी दोनों, यानी कि कोहरा ज़्यादा होने पर, जब ज़्यादा कोहरा होता है तो क्या होगा, सौर जल क्या होगा, सौर यानी कि रोशनी नहीं आएगा तो गर्म होगा नहीं। घने बादलों का ज़्यादा समय तक रहने से, जब धूप ही नहीं आएगा तो ये कैसे होगा, ठीक है।
उसके बाद आपका अगला प्रश्न है, देखिए दो सौ पैंतीस बटा बानवे यू यानी कि यूरेनियम में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? तो इसको आपको सीधा रट्टा ही मार लेना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। सही उत्तर हो जाएगा एक सौ तैंतालीस, ठीक है। अगर यदि ये प्रश्न आता है तो इसका आंसर आप एक सौ तैंतालीस मार दीजिएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में। जय हिंद।